नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम लोग PIC Microcontrollers के ओवरव्यू को देखेंगे। तो PIC की जो चिप्स होती हैं ये बेसिकली Microcontrollers की फैमिली है जिसको microchip टेक्नोलॉजी के द्वारा डेवलप किया जाता है। और ये जो कंट्रोलर्स हैं इनको ओरिजिनली PIC 1650 से डिराइव किया गया है और PIC 1650 जो है उसको ओरिजिनली जनरल इंस्ट्रूमेंट्स की माइक्रो Electronics डिवीज़न ने डेवलप किया था। जनरल इंस्ट्रूमेंट्स ने इनिशियली PIC को पेरिफेरल इंटरफेस कंट्रोलर की तरह डेवलप किया था और वो लोग बेसिकली CP 1600 और पेरिफेरल डिवाइसेस के बीच में PIC को यूज़ करते थे as a interface. But time के साथ यहाँ पर PIC का डेवलपमेंट होता रहा और बहुत सारे इन्हेंसमेंट उसमें हुए। तो करंटली अब PIC का मतलब है प्रोग्रामेबल इंटेलिजेंट कंप्यूटर। नेक्स्ट, इसके बाद हम PIC डिवाइस की फैमिलीज़ की बात करते हैं। तो देखिए, PIC माइक्रोचिप्स जो हैं उनको हार्वर्ड आर्किटेक्चर पर डिज़ाइन किया गया है और यहाँ पर बहुत सारी टाइप्स की हम लोगों को फैमिलीज़ मिलती है PIC कंट्रोलर्स के अंदर। तो अगर हम बात करें बेसलाइन और मिड रेंज फैमिलीज़ की, तो यहाँ पर हम लोगों को 8 बिट वाइड डेटा मेमोरी मिलती है। और अगर आप बात करें हाई एंड फैमिलीज़ की, तो यहाँ पर हम लोगों को जो डेटा मेमोरी है वो 16 बिट वाइड मिलती है। इसके बाद हम लोगों के पास कुछ लेटेस्ट सीरीज़ भी हैं, जैसे PIC 32M है। ये बेसिकली आप लोगों के 32 बिट के कंट्रोलर्स होते हैं। सो विद इन these families हम लोगों के जो चिप्स हैं वो सी टाइप हो सकती हैं या फिर एफ टाइप हो सकती हैं। अगर आप लोगों को सी टाइप यहाँ पर मिलती है कोई डिवाइस, तो आपको समझ लेना है कि यहाँ पर जो प्रोग्राम मेमोरी है वो या तो OTP है, that is one time programmable है, या फिर उसमें रोम या EEPROM use हो रही है। और वहीं अगर आप लोगों के पास जो डिवाइस है वो एफ टाइप की है, तो आप इंश्योर हो सकते हैं कि आप लोगों का जो प्रोग्राम मेमोरी है वो फ्लैश टाइप की है। तो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग PIC कंट्रोलर्स की सीरीज़ को देखते हैं। तो देखिए, यहाँ पर PIC 10 है, 12, 16, 17 और 18, ये कुछ सीरीज़ हैं जो कि 8 बिट के कंट्रोलर्स की हैं। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर PIC 24 मिलता है। ये अपने आप में 16 बिट का कंट्रोलर है। Then इसके बाद आप लोगों को DS PIC मिलती है। ये बेसिकली 16 बिट के कंट्रोलर्स होते हैं, लेकिन इनके पास कैपेबिलिटी होती है डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग की।
और एट लास्ट इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर PIC 32M based series मिलती है, जो कि अपने आप में 32 बिट Microcontrollers की सीरीज़ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों को अलग-अलग वेरिएंट्स मिलते हैं इसके, जैसे एम एक्स है, एम जेड है, एम एम और एम के। तो ये हम लोगों के PIC कंट्रोलर्स की कुछ सीरीज़ हैं। नेक्स्ट इसके बाद हम लोग देख लेते हैं डेवलपमेंट टूल्स को। तो देखिए Microchip जो है वो हम लोगों को फ्री आईडीई पैकेज प्रोवाइड करती है, जिसको हम M P lab X I D E बोलते हैं। और इसी पैकेज के अंदर हम लोगों को असेंबलर, लिंकर, सॉफ्टवेयर सिमुलेटर और डिबगर जैसी चीज़ें मिल जाती हैं। तो M P lab X I D E के थ्रू ही हम लोग अपने जो प्रोग्राम्स हैं उनको लिखते हैं। इसके अलावा Microchip जो है वो अलग-अलग कंट्रोलर की सीरीज़ के लिए अलग-अलग सी कंपाइलर्स को भी सेल करती है और इनको बेसिकली आपको परचेज करना पड़ता है, ये फ्री नहीं होते हैं। बट इसका ये मतलब नहीं है कि अभी आपको कुछ परचेज करने की ज़रूरत है। जो Microchip है वो कुछ फ्री सी कंपाइलर्स भी अवेलेबल करवाती है, ठीक है। तो ये जो फ्री हम लोगों के कंपाइलर्स होते हैं इसमें ऑप्टिमाइजेशन की हम लोगों को जो फैसिलिटी है वो नहीं मिलती है, या फिर इनिशियली मिलती भी है तो आफ्टर 60 डेज ये डिसेबल हो जाती है। तो एज ए बिगनर आप लोगों को यहाँ पर कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ आप लोगों को जो है फ्री में अवेलेबल हो जाता है। नेक्स्ट इसके बाद हम लोग यहाँ पर डिवाइस प्रोग्रामर्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए प्रोग्रामर होता क्या है। तो देखिए प्रोग्रामर जो है वो हम लोगों की एक डिवाइस होती है जो बेसिकली आपके लिखे हुए कोड को आपके Microcontroller के अंदर अपलोड करने के काम आती है। तो Microchip जो है हम लोगों को यहाँ पर दो सीरीज़ के प्रोग्रामर्स और डिबगर्स प्रोवाइड करता है। इसमें एक हम लोगों का है एम पी लैब सीरीज़ और दूसरा है पिकेट सीरीज़। तो यहाँ पर जो एम पी लैब सीरीज़ है इसमें हम लोगों को दो टाइप्स के प्रोग्रामर्स और डिबगर्स मिलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का आई सी डी फोर है और ये हम लोगों का रियल आई सी ई है। तो ये दो टाइप्स के जो हम लोगों के डिबगर्स और प्रोग्रामर्स हैं ये एम पी लैब सीरीज़ के हैं। और ये हम लोगों की जो सीरीज़ है ये बेसिकली प्रोफेशनल इंजीनियरिंग में यूज़ होती है। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों के पास जो पिकेट सीरीज़ है ये बेसिकली लो कॉस्ट प्रोग्रामर्स और डिबगर्स हम लोगों को प्रोवाइड करती है, जो कि इनिशियली सीखने के लिए या फिर स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का पिकेट थ्री है, इसके बाद ये हम लोगों का पिकेट फोर है। तो इनमें से किसी भी प्रोग्रामर को आप लोग यूज़ कर सकते हैं अपने टारगेट डिवाइस को प्रोग्राम करने के लिए।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को PIC कंट्रोलर पे काम करने से पहले पता होनी चाहिए। सो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।